अमशीपुरा फर्जी तसादुम में मुजरिम आर्मी ऑफिसर को ज़मानत मिलने पर उमर अब्दुल्ला और Mehbooba मुफ्ती ने कई सवालिया निशान उठाए। आपको याद होगा कि 18 जुलाई 2020 को अमशीपुरा शोपियां में एक फर्जी तसादुम हुआ, जिसमें ज़िला राजौरी से ताल्लुक़ रखने वाले तीन नौजवानों को मारा गया और उसके बाद इस जुर्म में मुलव्विस आर्मी ऑफिसर को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई थी, लेकिन अब उन्हें ज़मानत मिल चुकी है और इस पर उमर अब्दुल्ला और Mehbooba मुफ्ती ने कई सवालिया निशान खड़े कर दिए। आपको बता दें कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने इसे हुकूमत की तरफ से याद दहानी करार दिया है कि जम्मू और कश्मीर के लोगों का खून कितना सस्ता है। नई दिल्ली में मसला अफवाज के ट्रिब्यूनल ने कैप्टन भूपिंदर सिंह की उम्र कैद की सज़ा मुअत्तल कर दी है, जो जुलाई 2020 में अमशीपुरा गांव में एक फर्जी तसादुम में तीन अफराद को हलाक करने का कसूरवार पाया गया था। आपको बता दें कि जम्मू खित्ता के राजौरी ज़िला से ताल्लुक़ रखने वाले तीन तीन नौजवान इम्तियाज़ अहमद, अबरार अहमद और मोहम्मद अबरार को 18 जुलाई 2020 को शोपियां ज़िला के एक दूर दराज पहाड़ी इलाके में मारा गया था और इन्हें दहशतगर्द का लेबल लगाया गया था, इन्हें अस्करियत पसंद का लेबल लगाया गया था। नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मरकज़ की तरफ से हमें बार बार याद दिलाया जाता है कि हमारा खून कितना सस्ता है, हमारे खून की कोई कीमत नहीं है। जब हमारे लोग मारे जाते हैं तो किसी लाश की परवाह नहीं होती। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मैं कल की खबर देखकर हैरान रह गया, जिसमें फौजी ऑफिसर ने राजौरी के तीन आदमियों को शोपियां में एक फर्जी तसादुम में मारा था। इसे आर्मी कोर्ट मार्शल ने उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी, कल इससे रिहा कर दिया गया। उन्होंने कहा कि ये कितनी बदकिस्मती की बात है। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू और कश्मीर के वो लोग जो बगैर किसी इल्ज़ाम के जेलों में बंद हैं, उन्हें ज़मानत नहीं मिल पा रही। 2019 के बाद हमारे कितने नौजवान जेलों में बंद हैं। उन्होंने कहा कि हमारी सर, हमारे सरकारी मुलाजमीन को बगैर किसी तरीक़ाकार के मुलाजमत से बर्खास्त कर दिया जाता है। छोटे मोटे इल्ज़ामात पर लोगों के घरों पर बुलडोज़र चला दिया जाता है, लेकिन एक शख्स जिसे राजौरी के तीन शहरियों को कत्ल करने के जुर्म में उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई थी, वो अब आज़ाद हो जाएगा। पीडीपी के सदर Mehbooba मुफ्ती ने कहा कि फौजी अफसर को दी गई ज़मानत अदालती अमल के तकद्दुस की संग, तकद्दुस पर संगीन सवाल उठाती है। उन्होंने कहा कि अमशीपुरा में फर्जी तसादुम में मारे गए मासूम शहरियों के वालदैन से मेरी बात हुई और उन्होंने कहा कि आर्मी ट्रिब्यूनल के कैप्टन को जो सज़ा सुनाई गई थी और इस सज़ा को अब मुअत्तल कर दिया गया है, इससे इन तीनों नौजवानों के लवाहिकीन को, अहले खाना को काफ़ी ज़्यादा ठेस पहुंची है। और Mehbooba मुफ्ती ने ट्विटर पर यह पोस्ट शेयर करते हुए कहा कि ये अदालती अमल के तकद्दुस पर संगीन सवालात हैं। और आपको बता दें कि जुलाई 2020 में राजौरी ज़िला से ताल्लुक़ रखने वाले तीन शहरियों को अमसीपुरा फर्जी तसादुम में मारा गया था और अब इनके अहले खाना का कहना है कि हम मसला अफवाज के ट्रिब्यूनल के इस आर्डर को चैलेंज करेंगे ताकि हमारे साथ इंसाफ हो सके। लेकिन आप देखें कि पहले इस आर्मी कैप्टन भूपिंदर सिंह को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई और अब दिल्ली में मसला अफवाज के एक ट्रिब्यूनल ने इसकी उम्र कैद की सज़ा को मुअत्तल कर दिया है, जिसके बाद जम्मू व कश्मीर के सियासी लीडरान ने कई सवालात हुकूमत पर उठाए हैं, मरकज़ पर कई सवालात उठाए हैं और उमर अब्दुल्ला ने तो ये कह दिया कि क्या हमारे खून की कोई कीमत नहीं, क्या जम्मू व कश्मीर के लोगों का खून इतना सस्ता है कि यहाँ पर कुछ भी हो जाए उसके बाद उन्हें ज़मानत दी जाती है। उन्होंने ये कहा कि हमारे इतने नौजवान जेलों में बंद हैं लेकिन उन्हें ज़मानत नहीं मिल रही, हालांकि उनके छोटे मोटे उन पर इल्ज़ामात हैं। और दूसरी जानिब जिस शख्स पर तीन कत्ल के इल्ज़ामात हैं, खुद आर्मी कैप्टन भूपिंदर सिंह ने इस बात का एतराफ़ भी किया था, उसके बावजूद भी उसे जो है ज़मानत दे दी जाती है। बहरहाल अब इन तीनों नौजवानों के अहले खाना का ये कहना है कि हम इस आर्डर को चैलेंज करेंगे ताकि हमारे साथ इंसाफ हो सके। आप लोगों की इस खबर के हवाले से क्या कुछ राय है, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा।